नमस्कार, ये तस्वीरें पानीपत के थाना मतलोडा से आप लोग देख रहे हैं। बड़ी खबर ये है कि एक बड़ा मामला मतलोडा पुलिस के हाथ में लगा है। थर्मल चौकी इंचार्ज की बात की जाए तो एक दिन के रिमांड पर कुछ अफसरों को लिया गया है। एक ट्रक का चालक और एक जई और एक कलर को जो है पुलिस के रिमांड पर लिया गया है। एक दिन का रिमांड हासिल किया गया है और बताया जा रहा है कि मामला है स्क्रैप बेचने का। स्क्रैप जो है बेचा गया था, बेचने के लिए जा रहे थे और मुजफ्फरनगर में गाड़ी जानी थी और पुलिस के मुखबरों ने सूचना दे दी कि आ, वो जो स्क्रैप है वो पाँच लाख रुपए में बेचे जाना है। तो उसमें एक चालक और एक जई और एक क्लर्क को जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। और बड़ी खबर यह है कि एक एक्सीएन की भूमिका जो है वो भी इसमें नज़र आ रही है।
थर्मल पावर प्लांट के साथ बने एचवीपीएन के स्टील स्ट्रक्चर वर्कशॉप से पाँच लाख रुपए की कीमत का स्क्रैप गाड़ी में लादकर चोरी करके ले जाया जा रहा था। पुलिस ने आज आरोपित चालक जेई और यूडीसी को गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल जो है पुलिस इस मामले में आरोपित एक्सईएन की तलाश कर रही है। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि स्टील स्ट्रक्चर वर्कशॉप थर्मल का जेई, अपर डिवीजन क्लर्क और एक्सईएन की मिली भगत से थर्मल के अंदर से स्क्रैप चोरी करके उसे कैंटर में डालकर ले जाया जा रहा था। स्क्रैप को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में बेचा जाना था और थर्मल बाईपास पर नाकाबंदी और कैंटर को रुकवाया गया, जिसके बाद गाड़ी चालक मुजफ्फरनगर के ककरोली गांव के जरीफ के साथ कंडक्टर सीट पर जेई बैठा हुआ था। इसके बाद पुलिस ने पकड़ लिया। पुलिस पूछताछ में आरोपित गाड़ी चालक और जेई ने बताया है कि एक्सईएन ने ट्रांसपोर्ट के माध्यम से दस हजार रुपये में गाड़ी बुक करके मंगवाई थी। ड्राइवर को पाँच हजार रुपये एडवांस दिए गए थे, जबकि पाँच हजार रुपये बकाया थे, जो कि गाड़ी के मुजफ्फरनगर के पहुंचने के बाद दिए जाने थे। फिलहाल आपको ये बता दें कि आज जो है आरोपितों को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से सभी को एक दिन की पुलिस रिमांड पर लिया गया है। वहीं रिमांड के दौरान आरोपितों से पूछताछ की जाएगी कि पहले कितनी बार स्क्रैप बेचा है। वहीं फरार एक्सईएन के ठिकानों का भी पता लगाया जा रहा है। तो आपसे अपील, इस वीडियो को शेयर जरूर करें।
बड़ी खबर यह है कि एक एक्सीएन की भूमिका भी इस सारे मामले में नज़र आ रही है। नरेश नाम का एक्सीएन जो है फरार बताया जा रहा है। पुलिस उसकी भी जांच कर रही है कि और कितने अफसर जो है इस सारे मामले में हो सकते हैं। तो फिलहाल अभी तक ये बताया जा रहा है कि थर्मल के डिवीज़न में स्क्रैप जो था वो स्क्रैप को बेचे जाने की सूचना थी, वो पुलिस के पास थी। इसी आधार पर जो है पुलिस ने जांच आगे बढ़ाई तो मामला जो है खुलता चला गया। एक जई और एक क्लर्क और ट्रक चालक को गिरफ्तार कर लिया गया है। बताया जा रहा है कि नरेश एक्शन है, उसने ट्रांसपोर्ट से जो है गाड़ी बुक करवाई, दस हज़ार रुपये में गाड़ी बुक होती है, पाँच हज़ार ड्राइवर को दिए जाते हैं और पाँच हज़ार जो है मुजफ्फरनगर पहुंच के देने थे। लेकिन उससे पहले ही पुलिस को गुप्त सूचना मिल गई कि गाड़ी जो है यहाँ से निकल चुकी है। पुलिस ने गाड़ी को दबोच लिया और तीन लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है। अभी एक दिन के रिमांड पर लिए जाने की सूचना है और आपको बता दें कि मतलोडा थाने में का ये मामला है और थर्मल चौकी में ये मामला जो है दर्ज हुआ है और अब थर्मल पावर प्लांट के साथ बने हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड के स्टील स्ट्रक्चर वर्कशॉप से पाँच लाख रुपए की कीमत का स्क्रैप यानी कि लोहा चुराए जाने का ये मामला जो है सामने आ रहा है। सारे मामले में कई और अफसरों की जो संदिग्धता है वो सामने आ रही है। तो पुलिस अभी कुछ बोलने को तैयार नहीं है, कैमरे के सामने आने को तैयार नहीं है, लेकिन बताया ये जा रहा है कि एक एक्सीएन जो है उसकी भूमिका जो है वो भी संदिग्ध लग रही है। अभी थाना मतलोडा में पहुंचे थे अभी, क्योंकि खुलकर जो है जानकारी सामने नहीं दी जा रही, कोई भी बोलने को तैयार नहीं है, लेकिन सूत्र ये बता रहे हैं कि तीन लोगों को अरेस्ट किया गया है और एक को एक दिन के रिमांड पर जो है उन्हें लिया गया है और एक्शन की भूमिका की जो है वो भी जांच की जा रही है। तो फिलहाल इस मामले में जो भी बड़ी अपडेट होगी हम लोग दोबारा लाइव होंगे। आप जुड़े रहे VOICE OF PANIPAT के साथ।